नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमिताभ आनंद और आपके लिए मैं लेकर आया हूं SSC के लिए आ, कुछ क्वेश्चन आंसर का सेशन, जिसमें सारे क्वेश्चंस जो हैं, जितने भी टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो इसमें डील करेंगे हम लोग। क्योंकि आ, शायद जो संभावना बन रही है वो नवंबर में मेंस की संभावना बन रही है CGL की, तो उसको देखते हुए जो है आ, हमने एक प्रोग्राम शुरू किया है SSC के लिए, अब की बार SSC पार। तो इसको देखते हुए जो है हमने आज जो पहला सेशन में जो है हमने रखा है COMPREHENSION का, यानी कि पैसेज। तो पैसेज जो है वो बड़ा महत्वपूर्ण है और आपको पता है कि ये मेंस में जो है आउट ऑफ दो सौ क्वेश्चंस में से जो है लगभग पच्चीस टू तीस क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। लेकिन आपको जो है इस पैसेज को आ, बनाने से पहले तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो उसके लिए कुछ चीज़ों को जानना बहुत ही आवश्यक है। सबसे पहले जो बात होती है, before solving this questions you must have the word power, यानी कि आपके पास जो है एक वोकेबलरी जो है ना, वोकेबलरी का पावर जो होनी चाहिए वो बेहतर होनी चाहिए, जिससे जो है आप कोई भी जो सेंटेंस पढ़ते हैं उसको तुरंत ही समझ सकते हैं, ठीक है। क्योंकि आप अगर वोकेबलरी आपके पास नहीं होगी तो आप उसको बेहतर तरीके से समझ नहीं पाइएगा और आपको क्वेश्चंस देने में बहुत, क्वेश्चंस का आंसर देने में बहुत तकलीफ होगी, बहुत ही दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, ठीक है, और टाइम भी टेकिंग होगा ये, ठीक है। और मैं आपको ये बता दूं, वर्ड्स का इतना महत्वपूर्ण रोल है जो आप एज ए लैंग्वेज जो कहीं नहीं मिलता है। लोग ग्रामर पढ़ते हैं, ग्रामर में नाउन प्रोनाउन वगैरह जितने भी ये पार्ट्स ऑफ स्पीच जो पढ़ते हैं आप लोग, उसमें केवल कुछ शॉर्ट बहुत ही संक्षिप्त रूप से बताया जाता है, लेकिन वर्ड का अपना एक ग्रामर होता है, यानी कि आप जब जो डिफाइन करते हैं वर्ड को वही ग्रामर है मेन, ठीक है, जिसे पढ़ाने में कोई मतलब कोई व्यक्ति सामने नहीं आता, क्योंकि ये अपना एक प्रोसेस है डेवलप करने का। हर वर्ड को तो आप बता नहीं सकते हैं, क्योंकि हर वर्ड जो है अपने आप में एक आ, मतलब अगर उसको डिफाइन करेंगे तो उसका कई मतलब निकल सकते हैं, चाहे वो नाउन हो सकता है, प्रोनाउन हो सकता है, एडजेक्टिव हो सकता है, वर्ब हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो वर्ड का जो है या सॉरी जो वर्ड का है वो काफ़ी मतलब कि इम्पोर्टेंट रोल है आपके एग्जाम में। खास करके कौन कौन सा सेक्शन जो है इसमें सबसे ज़्यादा इसका रोल है वो है आपका COMPREHENSION पहला, दूसरा जो है आपका क्लोज टेस्ट, वो सबसे ज़्यादा खतरनाक होता है वर्ड्स के मामले में। तीसरा जो है वो होता है पी क्यू आर एस, यानी कि सेंटेंस रिप्रेजेंट मतलब कि रीअरेंजमेंट कहिए उसको। आ, चौथा जो है वो आ, आप कह सकते हैं एक तरीके से एंटोसाइनो तो है ही, प्लस जो आ, आप कह सकते हैं जो एक तरीके से आप फिलर्स जो है, चाहे वो सिंगल फिलर्स हो या डबल फिलर्स हो, आजकल तो ट्रिपल फिलर्स भी आ गए हैं, तो आ, कई सारे फिलर्स को, ठीक है ना, करने में तो वर्ड्स का बहुत ही बड़ा रोल है इसमें, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जो है पहला जो है COMPREHENSION को शुरू करने से पहले सबसे ज़रूरी है आपका वर्ड पर पूरी तरह से कमांड होनी चाहिए। दूसरी बात, आप जब भी पैसेज को पढ़ रहे होते हैं तो उसके कॉन्टेक्स्ट को समझिए, उसके सिचुएशन को समझिए उस पैसेज का, क्योंकि if you do not understand the context of the passage और the situation of the passage, you can't define what is being asked here, ठीक है ना। तो capture the whom, why, how, where aspects of the passage, ठीक है ना, ताकि आपको पता लगे कि ये पूछा क्या जा रहा है, कहाँ ये घटना घटी, कैसे हुआ ये, या कौन है इसके पीछे। तो ये सारे चीज़ जो कुछ पहलू हैं उस पर आपको ध्यान देने पड़ेंगे। फिर जो है आपको ये बताना पड़ेगा कि which subject और discipline is the passage related to, किस मतलब ये पैसेज जो है कौन से डिसिप्लिन या कौन से सब्जेक्ट से रिलेटेड है, चाहे वो आपका साइंस और टेक्नोलॉजी का हो, चाहे वो आपका इकोनॉमिक्स का हो, चाहे वो लिटरेचर का हो, हिस्ट्री का हो, या या किसी भी चीज़ के बारे में, ठीक है ना, वो आपको वो फाइंड आउट करना पड़ेगा। फिर जो है आपको ये करना पड़ेगा कि जब आप इसको आ, मतलब कि पढ़ रहे होते हैं तो आपको ध्यान में ये रखना पड़ेगा कि यदि आप एग्जामिनर होते हैं वहाँ पर, ठीक है, यदि आप इस क्वेश्चंस को सेट करते हैं तो आप क्या चाहते हैं, अपने जो आपके आपके प्रश्नों का जो जवाब दे रहा है उससे आप क्या चाहते हैं। तो आप अपने दिमाग में वो सोचिए कि एग्जामिनर क्या सोच रहा है, उस चीज़ को आपको समझने की कोशिश करनी पड़ेगी। फिर जो है सबसे इम्पॉर्टेंट काम क्या है, जब आप पैसेज पढ़ रहे होते हैं तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि कभी भी एनालाइज नहीं कीजिए, कभी भी उसको उसके कॉन्क्लूजन्स को निकालने की कोशिश मत कीजिए, या किसी भी क्वेश्चंस को अपने मन से आंसर देने की क्वेश्चंस मतलब कि आंसर देने की कोशिश मत कीजिए। आप जो पैसेज का आइडियोलॉजी है, जो बाउंड्री है, उसके अनुसार चलिए, जो पूछा जा रहा है बस वहीं तक सीमित रहना है और कोई भी एजम्पशंस नहीं करना है। Do not make any assumptions, ठीक है। तीसरा है, जब भी आपको मतलब कि जो नेक्स्ट है वो जब भी क्वेश्चंस का आंसर करना हो तो कोशिश कीजिए पढ़ने के बाद सबसे पहले जो है एंटोसाइनो को करने की कोशिश कीजिए, ये तुरंत चंद सेकेंड में बन जाते हैं। फिर जो है आप जो पूछा जाता है उसको आप, क्योंकि एक पैसेज में कम से कम CGL में जो कहा जाता है पांच क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है ना, जिसमें एक दो हो सकता है कि आपका एंटोसाइनो हो, ठीक है, और रेस्ट जो है वो तीन उसमें होगा, मतलब कि क्वेश्चंस होंगे दो क्वेश्चन, ठीक है। फिर जो है जिस समय आप पढ़ रहे होते हैं, by the time you are reading the passage, you have to figure out the tone, idea, inference, situation of the passage, ठीक है, ताकि आप जो है उसको तुरंत क्विकली आंसर कर सकें। तो इस तरह जो है जो मेन आपको फोकस करना है वो पैसेज के अंडरस्टैंडिंग पर। अंडरस्टैंडिंग कहाँ से आएगा? वो वर्ड से आएगा। वर्ड्स जो है वो आपको पहले से करने पड़ेंगे और उसके लिए आपको न्यूज़पेपर पढ़ना बहुत ही आवश्यक है। तो आइए शुरू करते हैं आज का जो सेशन है उसका पहला कॉम्प्रिहेंशन टेस्ट का, यानी कि आ, देखते हैं क्या है पहला। ये देखिए, comprehension for S S C C G L tier two, ठीक है, डायरेक्शन है। ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं पच्चीस तारीख को, पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह, ठीक है, CGL टीयर टू में पूछे गए हैं, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, ये देखिए, ये है आपका पहला पैसेज। हम चले इसको ये कर लेते हैं जरा सा, आ, एक मिनट, यस, बॉल पॉइंट, या आइए देखते हैं। The question of race has caused blood baths throughout history. अब मान लीजिए यहाँ पर जो रेस का मतलब आप जानेंगे क्या, रेस का मतलब दौड़ दौड़ भी होता है, ठीक है ना, दौड़ जो होता है, रेस जो हम लोग लगाते हैं होता है ना। और रेस का मतलब एक और होता है, जो यहाँ पर जो मतलब है वो यह है कि जैसे आप कह सकते हैं रेस का मतलब पीपल, यानी कि प्रजाति, जाति प्रजाति जो होता है, कास्ट, क्रीड, रेस, ठीक है। तो question of race has caused blood bath. अब ब्लड बाथ का मतलब क्या होता है? ब्लड बाथ जो होता है ऐसा इवेंट होता है जब a large number of people are killed, मतलब कि जिसमें बहुत सारे लोगों की को मार दिया जाता है, उसकी हत्या कर दी जाती है, यानी कि हत्याकांड कह सकते हैं आप। थ्रू आउट मतलब पूरे हिस्ट्री में, पूरे इतिहास में जो क्वेश्चन ऑफ रेस है, यानी कि जो रेस का जो प्रश्न है या सवाल जो है, उसने क्या किया है, एक ब्लड बाथ किया है, मतलब सैकड़ों हत्याएं हुई है इसके वजह से थ्रू आउट हिस्ट्री, पूरे इतिहास में। एक तो ये हो गया। अब देखिए आप कैसे पकड़ेंगे, यहाँ पर कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस बनेगा, ठीक है। ये ब्लड बाथ किसके कारण हुआ, क्वेश्चन ऑफ रेस पहला हो गया। Take the case of Negro. अब किसकी बात हो रही है, निग्रो की बात हो रही है, ये ध्यान रखिएगा, निग्रो की बात हो रही है। तो निग्रो का केस लें, निग्रो का मामला लें। A Negro is someone with black skin who comes from Africa. आपको यह बताना है कि निग्रो क्या है। निग्रो है एक ऐसा चीज या ऐसा व्यक्ति जिसको ब्लैक स्किन होता है, यानी कि वो काले होते हैं, जो आते कहाँ से हैं? अफ्रीका से आते हैं। अब ये आपका एक क्वेश्चन हो सकता है, जो आते कहाँ से भैया? वो अफ्रीका से आते हैं। It is an old fashioned word, ये जो है पुराना पड़ा हुआ है, मतलब कि पुराने यूज में आते थे, तो ओल्ड फैशन्ड वर्ड है एंड is offensive. और यह जो है याद रखिएगा, ये निग्रो जो है, ये देखिए यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है आपका। ये जो है एक तो ओल्ड फैशन वर्ड है, ठीक है, और ये ऑफेंसिव है। ऑफेंसिव का मतलब जानते हैं वन who offend somebody, ठीक है ना, यानी कि हर्ट समबडी, यानी कि अपमानजनक कह सकते हैं आप इसको, ठीक है ना। Some people use to write that way deliberately, कुछ लोग जो है लिखा करते थे इस तरीके से जानबूझकर, डेलिबरेटली मतलब जानबूझकर। The word nigger is also very offensive, ये जो वर्ड नीगर जो है वो भी काफ़ी ऑफेंसिव है, बड़ा अपमानजनक है, ठीक है। The word was later replaced by coloured, ये जो वर्ड है निग्रो जो है, ठीक है ना, इसको बाद में किससे बदल दिया गया? कलर्ड से, ठीक है ना, कलर्ड से। Which gave way to, अच्छा ये गेव वे टू का मतलब क्या होता है? देखिए हम आपको ये बताना चाहते हैं, गिव वे टू समथिंग का मतलब होता है to be replaced by somebody, ठीक है, या समथिंग, ठीक है, उसकी उससे उसको बदल दिया जाना, to be replaced by something या समबडी। लेकिन गिव वे का जो मतलब है, अगर उसके बाद टू नहीं आए तो उसका मतलब है झुक जाना, ठीक है ना, तो झुक जाने के सेंस में या वो गिर जाने के सेंस में होता है गिव वे, ठीक है ना, या किसी को रास्ता देने के भी सेंस में होता है गिव वे। याद रखिएगा, वर्ड का छोटा छोटा चीज अगर उसमें लग दिया लगा दिया जाता है तो उसका मतलब चेंज हो जाता है। तो ये जो वर्ड था ये निग्रो, वो बाद में कलर्ड से रिप्लेस कर दिया गया और फिर जो है उसको रिप्लेस कर दिया गया किससे? ब्लैक से, ठीक है ना, ब्लैक यानी कि अश्वेत कह सकते हैं। Black is a colour with negative suggestion. अब देखिए ब्लैक के बारे में बात हो रही है तो ब्लैक एक ऐसा कलर है जिसमें निगेटिव कन्नोटेशन होता है, यानी कि उसका भाव जो होता है ना नकारात्मक होता है। So we have expressions like black deed, black day and blackmail. इसलिए हमारे पास कई सारे एक्सप्रेशन हैं, एक टाइप के uh, मतलब कि भाव हैं, uh, जैसे कि ब्लैक uh, डीड काले कारनामे, ब्लैक डे काला दिन, ब्लैकमेल तो जानते ही हैं क्या है। So no wonder the word black too assume unfavourable meanings. तो इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि ये जो वर्ड ब्लैक है ना, उस वो भी जो है टू, मतलब कि पहले तो निग्रो था ही, लेकिन ये ब्लैक भी जो है इसमें जो है अनफेवरेबल मीनिंग्स आ गए, यानी कि अनफेवरेबल मतलब क्या होता है, मतलब जिसको फेवर नहीं किया जाए, यानी कि गलत मीनिंग्स आ गए हैं। इसका मतलब कि कहीं ना कहीं एक अपमानजनक इसमें आ, मतलब कि मतलब आ, कह सकते हैं अर्थ इसमें इसने ग्रहण कर लिया। ऑल दो, फिर जो है ब्रैकेट में दिया जा रहा है ऑल दो, हालांकि इन the nineteen sixties यानी कि उन्नीस सौ साठ के दशक में the famous slogan, एक फेमस स्लोगन चलाया गया था जिसका नाम था ब्लैक is beautiful, ठीक है ना। तो ब्लैक is beautiful, ठीक है, वो एक स्लोगन था, उसको क्वाइंड किया गया। क्वाइंड मतलब होता है ईजाद करना, किसी चीज़ को शुरुआत करना, ठीक है ना। And it did not help, लेकिन इससे कोई मदद नहीं मिली। The blacks of the United States, अब कहाँ का ब्लैक्स बोल रहा है, यूनाइटेड स्टेट्स का, यानी कि अमेरिका का। देयरफॉर इसलिए came to be called Afro African Americans, यानी कि वो कहे जाने लगे क्या, एफ्रो अमेरिकन्स, ठीक है ना, यूनाइटेड स्टेट्स के ब्लैक्स, ठीक है। नाउ अब जो है the politically correct, अब देखिए ये पॉलिटिकली करेक्ट और पॉलिटिकली इनकरेक्ट क्या होता है। पॉलिटिकली करेक्ट जब भी आप बोलते हैं तो वो एक एक्सप्रेशन होता है जिसमें ये जो है खासकर politically correct expression, politically correct language, ठीक है, तो वो तब यूज़ करते हैं जब आ, कोई व्यक्ति जो है किसी पर्टिकुलर समुदाय को या पर्टिकुलर व्यक्ति को जो है वो हर्ट नहीं करना चाहता हो या ऑफेंड नहीं करना चाहता हो, तो उस चीज़ को, उस एक्सप्रेशन या उस लैंग्वेज को पॉलिटिकली करेक्ट कहा जाता है। पॉलिटिकली करेक्ट लैंग्वेज या पॉलिटिकली करेक्ट फ्रेज या पॉलिटिकली करेक्ट एक्सप्रेशन, ठीक है ना। तो now the politically correct phrase is African American. अब जो है पॉलिटिकली करेक्ट फ्रेज क्या है, वो अफ्रीकन अमेरिकन है। तो चलिए आपने ये तो देख लिया कि कहाँ कहाँ से क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो आगे आते हैं हम लोग क्वेश्चंस करने के लिए। देखिए पहला वर्ड क्या है, give the synonym of offensive. Offensive हमने देखा था, ऑफेंसिव क्या होता है, अपमानजनक होता है। ऑफेंड से बना है, O double F E N D, offend. Offend जो है वो डिफेंड का उल्टा होता है। ऑफेंड मतलब एक तरीके से किसी पर आक्रमण करना और डिफेंड मतलब रक्षा करना, ठीक है ना। तो ऑफेंसिव मतलब अपमानजनक, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो सकता है, इसका आंसर एग्रेसिव बहुत ही क्लोज है, यानी कि आक्रामक वही होगा ही, एग्रेसिव होगा इसका, ठीक है, ये आपका आंसर है। सिंपैथेटिक मतलब होता है किसी से दयापूर्ण तरीके से, सहानुभूति, समझ गए ना, सहानुभूति जिसे प्रकट करते हैं। कॉर्टियस का मतलब होता है पोलाइटली, मतलब कि पोलाइट तरीके से व्यवहार करते हैं। डिफेंडिंग तो अभी जस्ट हमने आपको बताया कि किसी चीज़ को डिफेंड करना मतलब उसका रक्षा करना, उसके बारे में एक तरीके से अपना एक तरीके से आप कहिए कि उसको डिफेंड कर रहे हैं। कोई भी चीज़ को मान लीजिए आप पर कोई हमले कर हमला किया है तो आप उसको डिफेंड करते हैं। डिफेंड से ही डिफेंस बना है, ठीक है। डिफेंड जो है वर्ब है, ठीक है। डिफेंडिंग जो है वो एडजेक्टिव है और डिफेंस जो है वो नाउन है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, ये हो गया आपका दो नंबर। पॉलिटिकली करेक्ट फ्रेज जो लास्ट में हमने पढ़ा था वो क्या है, वो क्या था याद है आपको? एफ्रो अमेरिकन्स नहीं था, एफ्रो अमेरिकन्स को बाद में जो है अफ्रीकन अमेरिकन कहा जाने लगा, ठीक है ना। या यहाँ देखिए आके, ये देखिए, ये देखिए politically phrase is African American, ये तुरंत हो गया आपका, ठीक है। आइए, तो ये आपका हो गया African American, right. Next one, which old sorry which word is old fashion and offensive. कौन सा वर्ड याद रखिए, शुरुआत में हमने पढ़ा था ओल्ड फैशन कौन था, ऑफेंसिव कौन था, ठीक है, कौन सा वर्ड था याद है आपको? आइए देखते हैं, ये देखिए, it is an old fashion, ये कौन सा, किसके बारे में बात हो रही है? निग्रो के बारे में बात हो रही है। तो निग्रो के बारे में जब बात करते हैं तो ये आपका निग्रो हो गया आपका आंसर। ब्लैक तो बाद में आया, कलर्ड के बाद, स्किन का कोई संबंध नहीं है, अफ्रीका से कोई संबंध नहीं है इसका, ऑफेंसिव का। फोर्थ में, what impression does the word black carry, कौन सा इंप्रेशन जो है इस ब्लैक, ये जो ब्लैक है वो कैरी करता है, मतलब इस ब्लैक से कौन सा इंप्रेशन आता है, कौन सा सजेशन मिलता है? कोई ऑब्वियस है निगेटिव सजेशन, याद होगा आपको, पढ़े होंगे, वो निगेटिव सजेशन है, ठीक है। कंटेम्प्टेबल मतलब होता है क्या? कंटेम्प्टेबल का मतलब होता है एक तरीके से कंटेम्प्ट करना, किसी का निंदा, निंदनीय कह सकते हैं, जिसकी निंदा की जाए। एक कंटेम्प्चुअस होता है, एक कंटेम्प्टेबल होता है। कंटेम्प्चुअस लुक होता है, जैसे कि आप किसी को आ, मतलब कि घृणा से देखते हैं तो वो जो है कंटेम्प्चुअस लुक होगा, ठीक है। लेकिन कंटेम्प्टेबल जो होता है, जैसे कोई काम आपने निंदनीय किया है, घृणित किया है, तो वो कंटेम्प्टेबल होगा, ठीक है ना। ऑल ऑफ the above तो होगा ही नहीं, अनफेवरेबल होगा नहीं, तो निगेटिव ही होगा, आपने देखा होगा वहां पर। आइए next question, black is beautiful, कब, वाई, सॉरी क्यों, why was, याद है ना आपको, हमने आपको कहा था कि क्यों, कब, कौन, ये सब चीज़ आपको बहुत ध्यान में रखना पड़ेगा। तो why was black is beautiful, ये जो ये जो ये जो स्लोगन था, क्यों इसे क्वाइन किया गया था, तो देखते हैं क्या क्या है। To encourage racial caste bias, ये तो इंकरेज करने के लिए नहीं किया गया था, सबसे पहले ये कट गया आपका। दूसरा क्या है, to discourage negro slavery system, slavery की कहीं भी बात नहीं आई है, इसलिए ये कट गया आपका। To combat the prejudiced feelings against blacks, ठीक है, यानी कि आप कह सकते हैं ये जो प्रीजुडिस्ड फीलिंग्स जो था ब्लैक्स के प्रति, ब्लैक्स के खिलाफ या ब्लैक्स के प्रति जो है प्रिजुडिस, प्रिजुडिस मतलब पक्षपातपूर्ण जो एक रवैया था, एक फीलिंग्स था, उससे लड़ने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए। तो ये आपका आंसर होगा। इसी वजह से black is beautiful, but it did not help, लेकिन ये कोई काम नहीं आया था। ये to enhance the confidence of aboriginals की बात तो थी ही नहीं, ये भी कट गया आपका, ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट आते हैं अगला पैसेज पर, ठीक है। ऑन नवंबर आफ्टरनून, कब? वन नवंबर, एक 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 नवंबर आफ्टरनून में, यानी कि इसी नवंबर के आफ्टरनून में, दोपहर में, अ चाइल्ड, एक बच्चा, came to Riders light house, एक बच्चा, देखिए कौन आया, बच्चा, याद रखिएगा ये चीज, कहाँ आया, राइडर्स लाइट हाउस, कहाँ पर राइडर्स एक है और एक बच्चा है, और ये कहाँ आया, लाइट हाउस में, ये याद रखिएगा, लाइट हाउस स्टूडियो में आया, ठीक है। She was about twelve. अब आपको बताना है ये जो है ये बच्ची है और इसके बारे में डिस्क्रिप्शन है। देखिए वो बारह वर्ष की थी, स्लैंडर थी मतलब पतली दुबली थी, डर्टी भी थी, गंदी थी, मतलब कि नर्वस थी, ठीक है, और टिमिड थी, बड़ा डरपोक थी। इन हर आर्म्स, उसके बाहों में, सी कैरिड समथिंग, वो कुछ ले जा रही, मतलब वो कुछ उसके पास था। She carried something. She was desperately afraid of the ugly man she had come to see. वो जो है हताशपूर्वक तरीके से या हताशा भरे मतलब कि तरीके से जो है वो डरी हुई थी, आशंकित थी। किस चीज़ से? एफ्रेड के साथ ऑफ लगता है, याद रखिएगा, ठीक है। अगली मैन से, वो जो है बड़ा अगली मतलब कि बुरा टाइप का आदमी या बड़ा खराब दिखने में लगने वाला आदमी से वो बिल्कुल डरी हुई थी। She had come to see, जो जो मतलब जिनसे वो मिलने आई थी, ठीक है ना। आगे देखते हैं। But she had heard somewhere, लेकिन उन्होंने, वो लड़की जो है उन्होंने कहीं सुना था कि that this man, कि यह जो व्यक्ति है ना, वुड हील, वो ठीक कर देता है घायलों को या घायल चीज़ों को, ठीक है ना। तो वो व्यक्ति जो है वो किसी से सुनी थी कि वो जो है वो किसी को भी ठीक कर देता है, मतलब इंजर्ड व्यक्ति को या इंजर्ड थिंग्स को। The man's voice was deep and kind when he spoke to her. उस व्यक्ति का जो वॉइस था, आवाज़ जो थी वो कैसा था, बड़ा गहरा था, बड़ा डीप था, एंड काइंड, और बड़ा काइंड था, मतलब कि एक तरीके से फ्रेंडली था। When he spoke to her, जब वो उससे कुछ कहा, what is it child, क्या है ये बच्चे।
She stepped forward, वो आगे बढ़ी, टिमिडली, डरते हुए, ठीक है ना। एंड इन हर आर्म्स, और उसके बाहों में जो था वो क्या था, अ लार्ज वाइट बर्ड। याद रखिएगा कौन सा, white bird, which was quite still, जो अब भी जो है बिल्कुल स्टिल था, मतलब अस्थिर था, मतलब उस पर कोई हलचल नहीं हो रही थी। There were stains of blood on its whiteness, कई सारे धब्बे थे उनके वाइटनेस। वाइटनेस का क्या मतलब, उनका वो बर्ड जो था वो पूरा वाइट था, तो उसकी वाइटनेस में जो है स्टेन्स ऑफ ब्लड थे, मतलब कि धब्बे थे कहीं कहीं पर। The girl placed it in his arms, वो जो लड़की थी वो उसे, इट मतलब वो बर्ड को उसके बाहों में रख दिया, उसके हाथ में रख दिया। I found it sir, मैंने इसे पाया सर, श्रीमान। It is hurt, ये घायल है। Is it still alive, क्या ये अभी भी जिंदा है? Yes yes I think so, हाँ बिल्कुल, आ, मेरा ऐसा मानना है। Rider went inside with the bird in his arms, rider जो है वो अंदर चला गया बर्ड के साथ, अपने बाहों में लेकर या अपने हाथों में लेकर। He placed it upon a table, और वो उसने जो है इसे टेबल पर रखा। The girl followed, girl बाद में आई। The bird Flutter, वो बर्ड जो है वो फ्लटर फड़फड़ाने लगा। Rider spread one of its large white wings, rider जो है उसका जो एक बड़ा सा जो लार्ज एक बड़ा सा वाइट विंग्स जो था, एक सफ़ेद जो पंख थे एक तरीके से विंग्स जो था उसको फैला दिया, स्प्रेड कर दिया। Child where did you find it, बच्चे तुमने कहाँ इसे पाया? Where did you find it? In the marsh, एक मार्श में। Sir hunter, in the marsh sir, मतलब कि श्रीमान इसे मैंने मार्श में पाया। हंटर्स हैड बीन there, वहाँ पर शिकारी थे। Is a snow goose from Canada, क्या ये स्नो गूज है कनाडा से, यानी कि कहाँ से है? याद रखिएगा ये कौन सा है, स्नो गूज है कनाडा से, ठीक है। But how did it get here, लेकिन ये यहाँ कैसे आया, ठीक है। The girl's eyes were fixed on the injured bird, उसके गर्ल्स का जो आईज था वो एकदम टकटकी लगा के उस घायल पक्षी पर या पंछी पर जो है फिक्स्ड हो गया, ठीक है ना। She said can you heal it sir, क्या आप इसे ठीक कर सकते हैं sir? Yes said rider, rider ने कहा हाँ। We will try, हम लोग कोशिश करेंगे। You can help me, तुम मेरी मदद कर सकती हो। She has been shot poor thing, ठीक है ना, वो जो है she has been shot poor thing, she जो है यहाँ पर बर्ड के लिए आया है तो उसे जो है शॉट किया गया था, यानी कि उसको या तीर या फिर गोली से जो है मारा गया था। हर लेग is broken, उसके जो पाँव टूट चुके हैं और विंग जो है वो भी टूट चुका है। And the wing too, to के बाद ब्रोकन नहीं है क्योंकि ब्रोकन एक बार यूज़ हो चुका है, ठीक है ना। तो हम लोग अब क्वेश्चंस का आंसर करेंगे, क्या क्या है देखते हैं।
Where did the bird come from? हमने आपको बताया था कहाँ से ये आया है, कनाडा से। कोई सोचने की जरूरत नहीं है, फट से बन गया ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Where did Ryder live live, कहाँ पर राइडर लिव कर, करता था, याद है आपको? वो कौन सा आ, आ, मतलब कि लाइट हाउस में करता था, लाइट लाइट हाउस स्टूडियो में, इन अ लाइट हाउस, याद है ना आपको? या Which of the phrases best describe the girl? कौन सा फ्रेज इसमें से जो है, इनमें से जो है उस गर्ल्स के बारे में वर्णन करता है? बोल्ड एंड ब्रेव तो थी नहीं वो, लाउड एंड फोर्सफुल वो थी नहीं, शाई एंड क्लीन, शाई तो थी लेकिन क्लीन नहीं थी, डर्टी थी, स्लेंडर एंड डर्टी थी, तो ये हो गया पतली दुबली और डर्टी थी, हो गया आपका। नाइन में आते हैं। Why did the girl take the bird to Ryder? क्यों उस गर्ल ने बर्ड को राइडर के पास ले गया? याद है किस लिए ले गया था? वो डरती थी उससे, ठीक है ना, क्योंकि वो बड़ा अगली टाइप का था, लेकिन वो कहीं ना कहीं सुनी थी, she heard somewhere that the man would heal injured things, ठीक है ना, आपको याद होगा ये लाइन। तो यहाँ पर किस लिए, तो देखते हैं क्या है, so that he would send it to, नहीं ये तो होगा नहीं, so that he would tell her if it was still alive, ये भी नहीं होगा, सो that, so that का मतलब ताकि होता, he would tell her what to do, ये भी नहीं होगा, so that he would heal it, ताकि वो उसे ठीक कर सके, ठीक है, हो गया आंसर। कोई दिक्कत नहीं है, आपको इतना सोचना भी नहीं पड़ेगा, इतना कहना भी है, वो तो हम आपको समझाने के लिए कर रहे हैं। आप जस्ट स्कैन करेंगे इसको अपने आंखों से और तुरंत जो है आपका आंसर फट से हो जाएगा, विद इन टेन सेकेंड्स भी नहीं लगेगा आपको। बस आपको पढ़ना जो है पैसेज को, उसे आप ध्यान से पढ़िए और कुछ करने की जरूरत नहीं है। How had the bird been injured, कैसे वो बर्ड जो है इंजर्ड हुआ था? याद है शॉर्ट किया गया था उसे, तो बाय ग्रेट स्टॉर्म इससे नहीं हुआ था, while flying through the woods इससे भी नहीं हुआ था, बाय वाइल्ड एनिमल्स इससे भी नहीं हुआ था, she had been shot by hunters, उसे जो शिकारी के द्वारा शॉट किया गया था। तो ये आपका आंसर हो गया। तो ये यहीं तक आज का ये सेशन समाप्त होता है। यहाँ पर आपको कैसा लगा ये ज़रूर फीडबैक दें, ताकि आगे जो है और ज़्यादा अच्छे तरीके से आपके सामने प्रस्तुत हो सकूँ मैं। पी क्यू आर एस का भी सेशन जल्द ही आने वाला है, आ, हो सकता है कल आए। और अब जो है आ, जो COMPREHENSION का है वो हो सकता है आज तो दो ही आ, मैं मैंने किया, तीन या चार हो सकते हैं, तो इसके लिए आप तैयार रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।